जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे दोस्तों कि सावन का महीना चल रहा है तो इस समय को आप कितना ज़्यादा अपने विशेष को पूरा करने में लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बताऊंगी आपको शंकर जी के पांच ऐसे मंत्र कि जीवन में आप अलग-अलग तरह की समस्याओं को दूर कर सकते हैं। लव मैरिज करने के लिए कौन सा मंत्र आपको जपना चाहिए, प्यार के लिए आपको कौन सा शिव मंत्र जपना चाहिए। माँ पार्वती और शिव जी को प्यार के लिए सबसे अच्छा जोड़ा माना जाता है। विवाहित जोड़ों में सबसे पहले माँ पार्वती और शिव जी की पूजा होती है। अगर आप उनकी पूजा और सही मंत्रों का जाप करते हैं तो आपके जीवन में ही उनके दाम्पत्य जीवन जैसा सुख आ जाएगा। आप अगर पुरुष हैं और चाहते हैं अपनी पत्नी ऐसी जैसी आपकी इच्छा है, आपकी मनोकामना है, क्योंकि आज के समय में लाइफ पार्टनर अगर आपकी मनोकामना अनुसार मिल जाए तो जीवन सफल हो जाता है, क्योंकि ज़्यादातर ऐसा होता नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं तो आज आपको मैं वो मंत्र भी बताऊंगी जिससे आपको अपने मनोकामना यानी मनपूर्वक स्त्री आपको मिलेगी। स्त्री है आप, लड़की हैं आप, और आपको चाहिए अपना लाइफ पार्टनर ऐसा जो आपके मन मुताबिक हो, तो उसके लिए भी मंत्र मैं आज बताऊंगी आपको। शिव जी को मानते हैं तो शिव जी को प्रसन्न करने के लिए वो कई तरह के जप तप पूजा पाठ करते हैं। तो मैं आपको शिव जी का ये सबसे शक्तिशाली पांच मंत्र बताने जा रही हूँ, जिसके प्रयोग मात्र से जीवन के किसी भी तरह के कष्ट को आप दूर कर सकते हैं, चाहे जीवन में कैसी भी समस्या आपकी क्यों ना आ गई हो। अगर आप अपना आस्था और विश्वास बनाए रखते हैं तो आपके जीवन की समस्याओं को दूर करने की ताकत इन मंत्रों में है। तो कौन से है वो मंत्र, कैसे जपेंगे और क्या तरीका है, वो सारी बातें इसी वीडियो में बताऊंगी। इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। आगे बढ़ने के पहले दोस्तों, मैं Ambika sharma आपके लाती हूँ छोटे छोटे उपाय, ऐसे तरीके, ऐसे मंत्र जो आपके जीवन को भर देती है खुशियों से। ऐसी जानकारियां अगर आपको भी पसंद है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि ऐसी जानकारियां आपको जल्द ही प्राप्त हो जाए। कितने ही शिव भक्त हैं जिन्होंने अपनी इच्छाओं को पूरा किया है, लेकिन ओम नमः शिवाय ये मंत्र तो हर कोई जानता है। ओम नमः शिवाय एक ऐसा मंत्र जिससे आपका मन शांत रहता है, आप पंचभूत इसमें समाहित है, आपका शरीर स्वस्थ रहता है। आप अगर इस मंत्र को रोज 108 टाइम जपते हैं तो आप जिस तरह का शरीर चाहते हैं वैसा शरीर हो जाएगा, क्योंकि आपके शरीर, आपका जो शरीर है वो बना है पंचभूतों से, और पंचभूत बैलेंस होते हैं जब आप ओम नमः शिवाय का जाप करते हैं। किसी तरह की समस्या हो अगर आपके शरीर में तो आप इस छोटे से मंत्र, क्योंकि इसमें त्रुटि होने की कोई संभावना नहीं है, ये इतना छोटा मंत्र है और जितना छोटा मंत्र है उतना ही ज़्यादा प्रभावशाली है ये। आप लव मैरिज करना चाहते हैं, आप किसी से प्यार करते हैं, उसे अपने जीवन में पाना चाहते हैं, या फिर आप शादी योग्य हैं और शादी करना चाहते हैं, अगर पुरुष हैं तो इस मंत्र का जाप करें। जब भी आप सुबह स्नान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं तो 108 टाइम इन शब्दों को बोल देने मात्र से आपके जीवन में वो मैनिफेस्ट होगा जो आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, जिसे अपने जीवन में लाना चाहते हैं। हर किसी के मन में एक स्वप्न सुंदरी ज़रूर होती है जिसे वो अपने जीवन में लाना चाहता है। आप भी चाहते हैं तो इस मंत्र का जाप ज़रूर कीजिएगा जो मैंने स्क्रीन पे दिया है। याद रखिएगा, इस मंत्र को आपको सच्चे मन से जपना है, ईश्वर से अपनी प्रार्थना कहनी है और इस मंत्र को 108 टाइम जपना है। बस बोलते अब अगर आप पति पत्नी हैं और आप में झगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं और आप चाहते हैं कि झगड़े खत्म हो जाए, कलह खत्म हो जाए, हर बात पे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, बात सही भी हो तो गलत हो जाती है, जब भी आप कुछ बोलने जाते हैं तो अगला आपको चुप कराकर झगड़ा शुरू कर देता है। अगर आप चाहते हैं कि घर में आपकी शांति बनी रहे, घर हो जाए, तो आप ज़रूर अपने सुबह के पूजा पाठ में ग्यारह दिन, मात्र ग्यारह दिन ये करके देखिए। जो भी मैं मंत्र बता बता रही हूँ इस वीडियो में ग्यारह दिनों तक अगर आप रोज करते हैं तो आप 11 दिनों में इसका रिजल्ट देखेंगे। सावन का महीना है, आप कभी भी शुरू कर सकते हैं इसको, लेकिन अगर रोज करते हैं तो इसकी कृपा बहुत ज़्यादा है। तो वो जो मंत्र है जो आप पति पत्नी दोनों को खुशियाँ प्रदान करती है, इच्छाएं की पूर्ति करती है, वो है मंत्र गौरी शंकराय नमः। मंत्र मैंने स्क्रीन पे दिया है और जब आप इस मंत्र का जप करते हैं गौरी शंकराय नमः, तो माँ गौरी और भोलेनाथ दोनों का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। सिर्फ ग्यारह दिन जप लें, आपकी इच्छाएं दिखने लगेगी पूरी होती हुई, झगड़े शांत हो जाएंगे, प्यार बढ़ेगा और आप दोनों का रिलेशनशिप मजबूत होता चला जाएगा। अगला जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ ये भी शिव जी का बहुत ही स्ट्रॉन्ग और पावरफुल मंत्र है। मैं ज़्यादातर छोटे-छोटे मंत्र आपको बता रही हूँ ताकि आप बहुत आसानी से उसे जप सकें, पर्सनैलिटी अट्रैक्टिव हो जाए, लोग आपसे आकर्षित होने लगे। तो ये है mohini mantra शिव जी का। इसे आप जपिए रोज 108 टाइम, आपकी पर्सनैलिटी अट्रैक्टिव हो जाएगी, जो आपको देखेगा देखता रह जाए। ये मंत्र भी आप नोट कर ले। मंत्र है दोस्तों, ओम शम शिवाय मोहिनी सिद्धे ओम ह्रीम नमः। तो दोस्तों ये मंत्र पावरफुल मंत्र है, Vashikaran मंत्र है, Vashikaran मंत्र है। और इस मंत्र को जब आप जपते हैं तो आपके अंदर मोहन पैदा होते हैं और वो मोहन लोगों को मोहित करते हैं। याद रखिएगा, मंत्र बहुत पावरफुल है, बहुत ही विशेष है। तो ये चौथा हो गया। पांचवा जो मंत्र है वो भी बहुत विशेष है दोस्तों। इस मंत्रों को कोई भी जप सकता है, लड़का हो या लड़की हो, इन मंत्रों को कोई भी जप सकता है। आपसे हज अगर एक बार ये मंत्र आप जपते हैं तो हजार बार महामृत्युंजय मंत्र जाप करने का फायदा देता है ये। जीवन में मान लेते हैं किसी भी तरह का कष्ट है, कोई भी ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं, आपको जॉब में प्रॉब्लम है, आपको व्यवसाय में प्रॉब्लम है, आपके जीवन में बार बार समस्याएं खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है, कोई बहुत बीमार है, या फिर कोई इंसान जब भी कोई काम करने के लिए जाता है वो काम बिगड़ ही जाता है, घर हो बाहर हो, मान सम्मान पद प्रतिष्ठा कुछ भी आपको अगर चाहिए तो इस मंत्र को जप सकते हैं। ये मंत्र है श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, श्री शिवाय नमस्तुभ्याम। स्क्रीन पे मैंने दिया है, बस इसे बोलना है, बहुत छोटा सा है, इसे बोलना बहुत आसान है। जपते रहिए जब भी आप बैठिए, या तो आप 108 बार रुद्राक्ष की माला पे शिव जी का कोई भी मंत्र आप रुद्राक्ष की माला पे कर सकते हैं, या फिर आप आराम से आंखें बंद करके बैठ के इसका मेडिटेशन कर सकते हैं और अपनी इच्छाओं के बारे में उसी समय अगर आप सोचते हैं तो आपकी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। तो सावन में सिर्फ 11 दिनों तक ये मंत्र जप कर देख लीजिए, 11 बार भी आप जपेंगे ना तो जीवन में बहुत सारी समस्याओं का हो जाएगा समाधान। शिव जी आप पर कृपा बरसाएंगे। ऐसी ही कुछ खास जानकारियों के लिए मुझे फॉलो जरूर कीजिए। अगले वीडियो में फिर मिलूंगी ऐसे ही किसी विशेष जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching.